दोस्तों, इस टाइम अंडर ट्वेंटी थाउजेंड का जो सेगमेंट है वो पूरी तरह से कंफ्यूजिंग हो चुका है, कौन सा फ़ोन लिया जाए और कौन सा इग्नोर किया जाए। Top 5 smartphones मैंने यहाँ पर पिक किए हैं। मैं यहाँ पर आपकी कंफ्यूजन दूर करने के लिए बिल्कुल क्लियर आपको बताऊंगा कि आपके लिए इनमें से कौन सा फ़ोन बेस्ट है, मतलब आपकी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग आपको कौन सा फ़ोन परचेज करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं बेस्ट फ़ोन अंडर 20,000। हमारे लिस्ट में पहला फ़ोन है iQOO Z3। ये फ़ोन अभी लॉन्च हुआ है इंडियन मार्केट में। इसका प्राइस है इसके बेस वेरिएंट का nineteen thousand nine ninety, six G B RAM, one twenty eight G B storage के साथ। लेकिन जो यहाँ पर आपको ऑफर्स दिए जा रहे हैं, ऑफर्स लगाकर ये फ़ोन आप ले सकते हैं 17,490 में। तो इस प्राइस पर ये मैं कह सकता हूँ एक कंप्लीट पैकेज है, आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक तो परफॉर्मेंस यहाँ पर टॉप क्लास की है, यहाँ पर है Snapdragon seven sixty eight G five G support के साथ। ये हमें पहली बार मिल रहा है इंडिया में इस प्राइस सेगमेंट में। गेमिंग आप यहाँ पर टॉप क्लास की कर पाएंगे, परफॉर्मेंस को लेकर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी इस प्रोसेसर के साथ। यहाँ पर जो ऑप्टिमाइजेशन है वो कमाल की की गई है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है जो कि बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं इस फोन में, और वन एट्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी आपको दे रखे है, जिसकी मदद से गेमिंग एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको बहुत अच्छा हो जाएगा। बस कमी अगर मैं कहूँ इस फोन में तो एक ही है कि यहाँ पर आपको एमोलेड की कमी खल सकती है, उसके अलावा कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी आपको, इन्वेस्ट आप कर सकते हैं इस फोन में। अगला फोन है हमारा पोको की तरफ से पोको एक्स थ्री प्रो। देखो यार, ये तो आप जानती हैं पबजी बैटल ग्राउंड बनके इंडिया में कमबैक कर रहा है, तो ऐसे में जो पबजी का एक्सपीरियंस है वो आपको अंडर 20,000 बेस्ट होगा पोको एक्स थ्री प्रो में, बिकॉज यहाँ पर है फ्लैगशिप लेवल का processor Snapdragon eight sixty, constant frame rates यहाँ पर आपको मिल जाएंगे पबजी में। जो भी आपको फ़ोन मिल रहे हैं इस प्राइस पे, उनसे अगर आप कंपेयर करते हैं तो बेस्ट गेमिंग एक्सपीरियंस आपको इसी फ़ोन में होने वाला है। तो ये आप देख सकते हैं फ़ोन। यहाँ भी है six G B RAM, one twenty eight G B storage. मैंने जितने भी फ़ोन पिक किए हैं सब में आपको सिक्स वन ट्वेंटी एट का ऑप्शन मिल रहा है। इतना हमें मिलना भी चाहिए अगर हम इतना पे कर रहे हैं तो। यहाँ भी आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा और आपको मिलता है हाई टच सैम्पलिंग रेट, तो गेमिंग में आपकी पूरी हेल्प होगी इस फ़ोन में। लिक्विड कूलिंग सिस्टम वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा, कोई आपको शिकायत नहीं होगी। साथ में स्टीरियो स्पीकर भी इस फ़ोन में आपको दे रखे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं दिक्कत की बात करता हूँ तो एक तो वही है कि एमोलेड इस फ़ोन में नहीं है, वो आपको एक कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। दूसरी बात है फ़ोन ये उतना स्लीक नहीं है, थोड़ा ये फ़ोन हाथ में लेकर आपको बल्कि फील हो सकता है, थोड़ा हैवी भी लग सकता है। उसके अलावा कोई आपको शिकायत नहीं होगी इस फ़ोन के साथ। आगे बढ़ने से पहले मुझे बताना कमेंट्स में, अगर आपको कोई फ़ोन लेना है अंडर 20,000 तो आप इन सारे स्मार्टफोन्स में से कौन सा फ़ोन लेना पसंद करेंगे। मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, वहाँ पर आप रिप्लाई कर देना। और वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो वीडियो को लाइक भी कर देना। आज टारगेट है 5000 लाइक्स और 1000 कमेंट्स का। ये जो टारगेट मैं दे रहा हूँ आपको, ये मैं जानता हूँ आप क्रॉस कर देंगे, तो दिखा दो अपनी ताकत, बरसा दो अपना प्यार। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो Poco X three pro best gaming phone है अंडर 20,000। अब बात करते हैं कि ओवरऑल कंप्लीट पैकेज की, जो आपको मिल रहा है Redmi Note 10 Pro और Note 10 Pro Max के साथ। अब जब ये फ़ोन लॉन्च हुए थे तो ये बेस्ट थे अपने प्राइस पे।
अभी भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पर ऐसी हैं जिनको और कोई बीट नहीं कर पा रहा। एक तो इन फ़ोन में है ग्लास बिल्ड क्वालिटी, बाकी सब आपको दे रहे हैं इस प्राइस पे mostly phone plastic build quality, और आपको यहाँ पर 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और साथ में एमोलेड डिस्प्ले दे रखा है। ये कॉम्बिनेशन अपने आप में ये कमाल का कॉम्बिनेशन है, इसलिए मैंने बोला कि ये ओवरऑल एक कंप्लीट पैकेज है इस प्राइस सेगमेंट का। और यहाँ पर प्रोसेसर है Snapdragon seven thirty two G, five G इन स्मार्टफोन्स में आपको नहीं मिलता। कैमरा भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा है रेडमी नोट 10 प्रो या फिर प्रो मैक्स में। तो इनमें से कोई भी फ़ोन आप ले सकते हैं, दोनों फ़ोन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस यहाँ पर रियर में प्राइमरी कैमरा जो है उसका फ़र्क आपको मिलता है नोट 10 प्रो और प्रो मैक्स में। तो मैं कहूँगा नोट 10 प्रो भी अगर आप लेंगे तो भी आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा, सब कुछ वहाँ पर भी आपको टॉप क्लास का दे रखा है। मैं वीडियो बना चुका हूँ इन सारे स्मार्टफोन्स पे, लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो भी आप चेक कर लेना। साथ में अगर मैं दिक्कत की बात करता हूँ इन स्मार्टफोन्स में, तो बस दिक्कत एक ही है, इनका यूज़र इंटरफेस। देखना होगा कब तक ये इंप्रूव किया जाता है Xiaomi की तरफ से। MIUI में हमें कुछ टाइम बाद बग्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, बस ये कंसर्न है, इसके अलावा कोई दिक्कत नहीं है। बोला यह जा रहा है जो लेटेस्ट अपडेट है उसमें हमें लॉन्ग टर्म में भी ज़्यादा बग्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। अब देखते हैं लॉन्ग टर्म यूज़ में पता चलेगा क्या निकल के आता है। अगर आप यूज़ कर रहे हैं Redmi Note 10 Pro या फिर Note 10 Pro Max, आप मुझे अपना एक्सपीरियंस कमेंट्स में बता सकते हैं कि आपको कैसा एक्सपीरियंस मिल रहा है इसके MIUI के साथ। बाकी मैं ये फ़ोन रिकमेंड कर सकता हूँ आपको। काफ़ी स्लीक डिज़ाइन है फ़ोन का, बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर टॉप क्लास की है। मेन बात है डिस्प्ले यहाँ पर फ्लैगशिप लेवल का है, स्टीरियो स्पीकर्स वगैरह भी सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद अगर आपको सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस टॉप क्लास का चाहिए तो एक और फ़ोन है जो मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ, यह है मोटो जी सिक्सटी फ्यूजन। यहाँ पर आपको क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाएगा, कोई बग्स नहीं है, कोई एड्स का पंगा आपको यहाँ पर नहीं मिलता। बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस होगा इसको यूज़ करने का। तो ये फ़ोन भी मुझे काफ़ी सही लगा। इसका प्राइस है एटीन थाउजेंड, पंद्रह सौ का यहाँ पर आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है बैंक ऑफर लगाकर। तो ऐसे में सोलह हज़ार पाँच सौ इस फ़ोन का टॉप क्लास का प्राइस है। वन ज़ीरो एट में आप इसका रियर में प्राइमरी कैमरा भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ अगर आपको चाहिए best software experience under twenty thousand. बाकी इसका जो छोटा भाई है मोटो जी फोर्टी फ्यूजन, वो मैं आपको कह सकता हूँ सुपर वैल्यू फॉर मनी है। उसका प्राइस है फोर्टीन थाउजेंड और बैंक ऑफर लगाकर आपको एक हज़ार का और ऑफ दिया जा रहा है। तो तेरह हज़ार में मोटो जी फोर्टी फ्यूजन ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, वो भी आप देख सकते हैं। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस वहाँ भी आपको इसी लेवल का होगा, कमाल का होगा मतलब। बस वहाँ पर कैमरा इसके कंपैरिजन में कम है जी सिक्सटी के कंपैरिजन में, बाकी सब कुछ सेम है उस फोन में भी। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, एमोलेड डिस्प्ले इन दोनों स्मार्टफोन में नहीं है, ये एक चीज़ है जो कि आपको माइंड में रख कर चलना है। उसके अलावा काफ़ी कुछ यहाँ पर सही आपको मिल रहा है और थोड़े फ़ोन ही आपको हैवी और बल्कि लग सकते हैं।
अगर आप कोई कॉम्पैक्ट सा फ़ोन ढूंढ रहे हैं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड तो एक और फ़ोन है जो मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। बहुत ही कॉम्पैक्ट, स्लीक और हैंडी फ़ोन है। सिंगल हैंड से भी आप इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। यह है Realme X7। अठारह हज़ार में ये फ़ोन अवेलेबल है। इस फ़ोन की मेन यूएसपी है इसका कॉम्पैक्ट और स्लीक डिज़ाइन। जो भी फ़ोन है इस लिस्ट में सभी हैं काफ़ी बड़े बड़े स्मार्टफोन, उनके सामने ये फ़ोन मुझे बहुत ही ज़बरदस्त लगा। फॉर्म फैक्टर इसका काफ़ी अच्छा है। बस यहाँ पर दिक्कत एक ही है कि ऑप्टिमाइजेशन की थोड़ी कमी है इस फ़ोन में। यहाँ पर आपको मिल रहा है डायमेंसिटी 800 यू प्रोसेसर, जो कि ऑन पेपर हमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग लगता है, बट जब आप इसको एक्चुअल में यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे थोड़ी यहाँ पर अभी ऑप्टिमाइजेशन की कमी है, इसको इंप्रूवमेंट चाहिए। बाकी डे टू डे यूज़ में या नॉर्मल यूज़ में कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। बट जब आप यहाँ पर हैवी गेमिंग करेंगे तब आपको लगेगा सेटिंग्स यहाँ पर पूरी तरह से ओपन नहीं है जैसी होनी चाहिए डायमेंसिटी 800 यू के साथ। उसके अलावा कोई दिक्कत नहीं है। यूआई भी अब काफ़ी इंप्रूव हो चुका है पहले से रियलमी का, पहले से अगर हम कंपेयर करते हैं तो पहले जो रियलमी यूआई था वो काफ़ी बल्कि और बगी होता था, अब यहाँ पर बग्स काफ़ी कम है और बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस होगा इसको आपको यूज़ करने का। हाँ, थोड़ी रिकमेंडेशन एड्स आएंगी आपको, ये चीज़ आपको झेलनी पड़ेगी। और हेडफोन जैक भी आपको Realme X7 में नहीं मिलता। तो ये कुछ फ़ोन थे जो आप ले सकते हैं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड। अब आप बताना मुझे कमेंट्स में, अगर आपको इस प्राइस पे कोई फ़ोन लेना है तो आप कौन सा फ़ोन लेना पसंद करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिली होगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.